बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear viewers, this is Sir Saud and you are watching my YouTube channel Saud Solutions. आज के वीडियो लेक्चर में सिक्वल पार्ट लेके आया हूँ Solution of paper 2017 और फर्स्ट ईयर मैथमेटिक्स है, karachi board section A multiple choice question हम सॉल्व कर रहे हैं और आज के वीडियो लेक्चर में हम सॉल्व करेंगे mcqs number 6, 7, 8, 9 एंड 10। तो बढ़ते हैं अपने mcqs की जानिब। तो यहाँ पर mcqs नंबर 6 में पूछा जा रहा है if U is universal set, chapter number 1 से ताल्लुक है इसका, and A is any non empty set है, then A union A complement का रिजल्ट किसके बराबर होगा। तो देखिए ए सेट है और उसका कॉम्प्लीमेंट, अगर उसको आप मिला दें, यानी कि यूनियन का मतलब होता है मिला देना, ज्वाइन कर देना, तो फिर वो क्या बन जाता है, यूनिवर्सल सेट बन जाता है। क्या बन जाता है, यूनिवर्सल सेट। तो इसका मतलब ये होगा कि इसका आंसर आपके पास ये थर्ड ऑप्शन होगा, यूनिवर्सल सेट। इसके बाद आपके पास नेक्स्ट mcqs है। नेक्स्ट, नेक्स्ट mcqs में द कह रहा है the progression three comma nine comma twenty seven comma eighty one is आ on, किसके बराबर है ये? क्या एपी है, जीपी है, एचपी है या एजीपी है? तो चैप्टर नंबर 6 सीक्वेंस एंड सीरीज से ताल्लुक है इसका। अब ज़रा देखते हैं कि ये कौन सी प्रोग्रेशन दी हुई है आपको। यहाँ रफ वर्क में सॉल्व कर रहा हूँ मैं, three comma nine comma twenty seven eighty one and so on. अगर हम माइनस करके हासिल करें कॉमन डिफरेंस तो इसमें एपी नहीं बनेगा, क्योंकि नाइन माइनस थ्री जो है सिक्स हो जाएगा और ट्वेंटी सेवन माइनस नाइन सिक्स नहीं आएगा। तो हम क्या करते हैं, कॉमन रेशियो निकाल के देखते हैं। तो कॉमन रेशियो क्या होता है, आर होता है। हर अगली टर्म को पिछली टर्म से डिवाइड करते हैं। नाइन डिवाइड बाय थ्री रिजल्ट आ जाएगा थ्री थ्री से नाइन। ट्वेंटी सेवन को आप नाइन से डिवाइड करेंगे तो थ्री आ जाएगा, नौ तीन सत्ताईस। और R is equal to eighty one को ट्वेंटी सेवन से डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट थ्री आएगा। तो इसका मतलब ये कि को-, हर स्टेप पर कॉमन रेशो सेम आ रहा है। कॉमन रेशो जब भी सेम आता है तो वो जीपी कहलाती है। इसका मतलब ये आपको कौन सी प्रोग्रेशन दी हुई है, जीपी दी हुई है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। तो इसका मतलब है इसका option number 2 is the right option. इस सोल्यूशन को भी नोट डाउन कर लीजिएगा अपने पास। इसके बाद मैं अपने नेक्स्ट mcqs की जानिब आऊँगा।
अब यहाँ पर आपको दिया जा रहा है एट mcqs में the roots of the equation x square plus sixteen के रूट्स आपको कैलकुलेट करना है। तो आप देखिए यहाँ पर x square plus sixteen is equal to zero, इस प्लस के सिक्सटीन को उधर शिफ्ट करूंगा तो माइनस के सिक्सटीन हो जाएगा, तो x square is equal to minus sixteen, square को जब आप उधर शिफ्ट करेंगे स्क्वायर रूट बनेगा और प्लस माइनस साइन के साथ आएगा, तो x becomes two plus minus under root minus sixteen. Square root के अंदर माइनस साइन आए तो माइनस बाहर बन के आयोटा बन जाता है और सिक्सटीन का परफेक्ट स्क्वायर रूट क्या होगा, फोर होगा। तो रिजल्ट क्या आएगा, x is equal to plus minus four iota. तो इसके रूट्स क्या आएंगे, प्लस माइनस फोर आयोटा, अपने ऑप्शन में तलाश करें। पहला है प्लस माइनस फोर आयोटा, यही आपका राइट आंसर है, इसको टिक कर दीजिए और इस सॉल्यूशन को नोट डाउन कर लीजिएगा अपने पास। इसके बाद हम अपने नेक्स्ट mcqs की जानिब बढ़ते हैं। mcqs number nine, a diagonal matrix in which, chapter number four matrices का ताल्लुक है, a diagonal matrix in which all the diagonal elements are equal is called. एक डायगोनल मैट्रिक्स जिसमें तमाम डायगोनल एलिमेंट्स इक्वल हो, सेम हो, वो क्या कहलाता है, इज कॉल्ड डैश मैट्रिक्स। क्या वो नल मैट्रिक्स कहलाता है, यूनिट मैट्रिक्स कहलाता है, जीरो मैट्रिक्स कहलाता है या स्केलर मैट्रिक्स कहलाता है? इसकी एक एग्जाम्पल कर लेते हैं हम। अगर मैं कहता हूं ये थ्री बाय थ्री ऑर्डर का एक मैट्रिक्स बना रहा हूं मैं, देखें ये है डायगोनल मैट्रिक्स, इसमें diagonal elements, diagonal elements same होने की बात की है, एक जैसी शक्ल वाले, तो एक जैसी शक्ल वाले अगर हो जाएं तो वो स्केलर मैट्रिक्स कहलाता है डेफिनेशन के मुताबिक। तो इसका मतलब है इसका चौथा ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा। ये स्केलर को आपने टिक कर लिया, ये आपका आंसर हो गया। इस सॉल्यूशन को भी नोट डाउन कीजिएगा अपने पास। इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने mcqs नंबर टेन की जानिब।
अब यहां पर पूछा जा रहा है a coin is tossed thrice, एक कॉइन को तीन दफा टॉस किया जाता है। चैप्टर नंबर सेवन से ताल्लुक है इसका। दी प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी का मतलब है ये 7.4 या 7.5 का टॉपिक है। गेटिंग थ्री टेल्स, तीन टेल्स आने चाहिए। अब इसका शॉर्टकट तरीका देखिएगा। आपको ये मालूम है कि एक कॉइन होता है, कॉइन के अंदर ये होता है, या तो हेड आएगा या टेल आएगा। अब इसकी ट्रिक बता रहा हूँ, तीन दफ़ा उसने कहा है टॉस करने के लिए, आप ये ट्रिक याद करिएगा। 11 का क्यूब निकाल लीजिएगा, सैंपल स्पेस बनाने की जरूरत नहीं आपको। 11 का क्यूब निकालेंगे तो रिजल्ट आएगा 1 3 3 1। अब देखिए ज़रा मैं कैसे इसकी प्रोबेबिलिटी को कैलकुलेट करूंगा। और तीन कॉइन्स को जब भी टॉस करेंगे इसके सैंपल स्पेस की तादाद कितनी होगी, आठ आएगी, यानी कि एन ऑफ एस कितने होंगे, एट वेज होंगे। अच्छा, अब आपको सैंपल स्पेस ड्रॉ करने की जरूरत नहीं। अब आप एक ट्रिक याद करिए, आपने लिख देना है यहाँ पे वन थ्री थ्री वन। अच्छा, अब आपने हेड के हवाले से काम करना है, एच फॉर हेड, यहां से स्टार्ट करेंगे, जीरो का नाम दें, वन टू थ्री लिख दीजिए, और यहां से स्टार्ट करेंगे हम टेल, यहां पे जीरो कर दें, वन, उल्टा घुमा दीजिए, टू थ्री। आपने प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट कर ली है, मिसाल के तौर पे ए इवेंट है। अब आपने टेल आने की प्रोबेबिलिटी पूछी उसे, और टेल कितने आने चाहिए, थ्री टेल्स आने चाहिए। अब टेल से आइए, जीरो टेल, एक टेल, दो टेल, तीन टेल। अब तीन टेल कितने टाइम्स आ रहा है, यहां पे देखेंगे टाइम्स है, तीन टेल्स जो है उस सैंपल स्पेस में कितने टाइम्स आ रहे हैं, एक टाइम आ रहा है, तो आपने वन लिखा और नीचे टोटल नंबर ऑफ वेज कितने आएंगे, एट आ जाएगा, तो आपने लिख दिया एट। ये आपका आंसर आ गया direct without using sample space drawing. तो अब आप देखिए अपने ऑप्शंस में one upon two, three upon two, one upon eight, तो इसका मतलब one upon eight is the right answer, और आप ऑप्शन नंबर थ्री को राइट टिक करेंगे, ये आपका सॉल्व हो गया। इस सॉल्यूशन को नोट डाउन कर लीजिएगा अपने पास। और इसके साथ ही स्टूडेंट मैं अपना आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आज के mcqs आपको अच्छी तरह समझ में आ गए होंगे, जो कि एग्ज़ाम की तैयारी के दिनों में आप ये वीडियो लेक्चर्स देखेंगे तो बहुत हेल्प मिलेगी आपको। मज़ीद नए mcqs के सोल्यूशन को जानने के लिए, सवालात के सोल्यूशन को जानने के लिए, पास पेपर के सोल्यूशन को जानने के लिए देखते रहिएगा Saud Solutions। इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाइएगा, इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें अपने दोस्तों में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।